इलेवन लॉज? ये तो बहुत ज़्यादा हैं, है ना? लेकिन आपको इनमें से कुछ बिल्कुल ऑब्वियस लगे होंगे, जैसा कि आपको बताया जाए कि बिरयानी मज़ेदार होती है या पेपर कट तकलीफ देता है। बिल्कुल जनरल नॉलेज। और क्योंकि तमाम लॉज हमारे सेट आर पर अप्लाई होते हैं, हम इसको एक फील्ड कह सकते हैं। मैथ्स में एक फील्ड घास वाली एक खूबसूरत ओपन फील्ड नहीं होती है, बल्कि ये एक मुख्तलिफ तरीके की खूबसूरती है। एक फील्ड में आप इस रियल नंबर को ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं। अब इन लॉज को सीखने का हमारा मकसद बहुत ऑब्वियस है कि हम इन्हें अप्लाई कर सकें। मिसाल के तौर पर अपनी पहली एग्जाम्पल को देखें। ये हमें प्रूफ करता है कि रियल नंबर ए जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा तो रिजल्ट ज़ीरो ही होगा। और आप ये सोच रहे होंगे कि ये प्रूफ करने का क्या पॉइंट है कि जब भी कोई नंबर ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा आंसर ज़ीरो होगा। लेकिन ये ना भूलें कि ये लेसन प्रॉपर्टीज अप्लाई करने के बारे में है। सो, चलें ये प्रूफ करते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड लें। हम एडिटिव इनवर्स प्रॉपर्टी को इस्तेमाल करके इसको एक्सपेंड करेंगे, क्योंकि इसके मुताबिक ज़ीरो को हम वन प्लस नेगेटिव वन लिख सकते हैं। हम ब्रैकेट्स का एक पेयर निकाल कर इसे एक सिंपल सब्ट्रैक्शन बना सकते हैं। इस डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को याद रखें जो कहता है कि ब्रैकेट्स के बाहर मौजूद नंबर अंदर वाले नंबर से इंडिविजुअली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये याद है ना? अब यही चीज़ यहाँ करते हैं। तो कोई भी नंबर वन से मल्टीप्लाई हो तो वो सेम ही रहेगा इस मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी के मुताबिक। अब ये बिल्कुल सम ऑफ ए और उसके नेगेटिव काउंटर पार्ट की तरह लग रहा है। एक्सीलेंट जॉब सो फार। तो अब क्या? वेल, इस एडिटिव इनवर्स प्रॉपर्टी के मुताबिक ये सम ज़ीरो होगा और इस तरह हम ये शो कर सकते हैं कि इन प्रॉपर्टीज जो हमने सीखी हैं कि ए और ज़ीरो का प्रोडक्ट ज़ीरो ही होगा। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल पर चलते हैं। यहाँ हमें प्रूफ करना है कि अगर दो रियल नंबर्स का प्रोडक्ट ज़ीरो है तो इन दो रियल नंबर्स में से एक यकीनन ज़ीरो होगा। फ़र्ज़ करें कि दो रियल नंबर्स ए और बी हैं और अगर इनकी प्रोडक्ट ज़ीरो है तो इनमें से एक ज़रूर ज़ीरो होगा। सेंस बनता है, लेकिन हमें इसको प्रूव करना होगा। तो इस प्रोडक्ट को इक्वेशन वन कह देते हैं और सपोज करें ए ज़ीरो नहीं है तो बी की वैल्यू क्या होगी? अगर हम ए के इनवर्स इक्वेशन वन से मल्टीप्लाई करें तो हमें ये मिलेगा और एक ही वैल्यू को अगर इक्वेशन के दोनों साइड्स पर मल्टीप्लाई करें तो इक्वालिटी पर फर्क नहीं पड़ेगा। ये कौन कहता है? यही multiplicative property of equality. So far so good.
अब जबकि हमने इक्वेशन सेटअप कर ली है, हम लेफ्ट हैंड साइड को एसोसिएटिव लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन से रीअरेंज कर सकते हैं। इस a और इस के मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को ब्रैकेट्स में इनक्लोज करें। याद करें कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का प्रोडक्ट वन होता है। और अब हमारे पास ये बचा है। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी प्रॉपर्टी ये बताती है कि कोई भी नंबर वन से मल्टीप्लाई होकर वापस वही नंबर बनता है। लिहाजा लेफ्ट हैंड साइड पर अब सिर्फ b है। और ये हमने कर लिया। हमने प्रूफ कर दिया है कि अगर a और b की प्रोडक्ट ज़ीरो है तो इनमें से कम अज कम एक ज़रूर ज़ीरो होगा। लेकिन अज्यूम करें कि a नहीं है तो पता चला कि b को ज़रूर होना चाहिए। खुद प्रैक्टिस करके देखें कि क्या होता है अगर हम इसका ऑपोजिट अज्यूम करें। यही सेम मेथड काम करेगा। और फर्स्ट एग्जाम्पल के लिए इतना ही। ये काफ़ी सिंपल और आसान था, है ना? हालांकि ये इक्वेशंस ऑब्वियस लग रही थीं, लेकिन हमने इन्हें मजीद ब्रेक किया और देखा कि कितने सारे लॉस इसमें अपना पार्ट प्ले करते हैं। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम यही फन दोबारा करेंगे।